Welcome back to my channel cook with Shahi और मैं हूँ शाहिना। आज आप, आप लोगों के लिए बहुत ज़बरदस्त सा चिकन स्टू लेके हम आए हैं। अगर आप लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। चलिए हम शुरू करते हैं इतना ज़बरदस्त सा चिकन स्टू बनाना। ये हमारा वन टीस्पून खसखस, वन टीस्पून मेलन सीड और one table spoon grated coconut. अब इन तीनों को हम पाउडर बना लेंगे। ये कुछ खड़े मसाले हमारे हैं, शाही ज़ीरा, लौंग, एक बड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची, जावित्री, दालचीनी, दस बारह दाने काली मिर्च और दो तेज़पत्ता। इन सबको हम अपने ऑयल में ऐड कर देंगे। ये तीन टेबल स्पून ऑयल है। हम मस्टर्ड ऑयल में बना रहे हैं, आप किसी भी ऑयल में बनाइए। अब ये हमारा 700 ग्राम रफली चॉप किया हुआ प्याज है। प्याज को एकदम लाइट गोल्डन हम कर लेंगे, एकदम पिंक सा कर लेंगे। इस तरीके से चिकन स्टू आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत टेस्टी बन के तैयार होगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। हमारे वहाँ सबको बहुत पसंद आता है। आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा हमारी रेसिपी आपको कैसा लगा। अब छः से सात पीस हम लाल सूखे मिर्चें ऐड कर देंगे। अभी हमें हरा मिर्चा भी डालना है। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर लीजिएगा। अब प्याज लाइट पिंक हो चुका है। अब वन के जी हम चिकन अच्छे से वॉश करके इसका पूरा पानी हमने ड्राई कर लिया था। अब इसमें हमने ऐड कर दिया है। अब अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करके इसको हम जब तक भूनेंगे जब तक कि चिकन का कलर चेंज नहीं हो जाता। टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है और डेढ़ टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करिएगा। बहुत बेहतरीन और बहुत लाजवाब ये चिकन स्टू बन के तैयार होगा। एक बार आप बनाएंगी तो बार बार आपका बनाने का दिल करेगा। बच्चे और बड़े सभी को बहुत पसंद आने वाला है ये रेसिपी। वन टीस्पून जीरा पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर। धनिया बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं होगा इसमें। और तीन मीडियम साइज़ के टमाटर का पेस्ट है, ये हमने ऐड कर दिया।
अब इसको टमाटर के साथ हम अच्छे से इसको भून लेंगे। अब इसको हम 10 मिनट के लिए ढक्कन लगा के पका लेंगे। देखिए 10 मिनट हो चुका है, चिकन भी हमारा गल चुका है। तीन हरी मिर्ची है, इसको हमने बड़े बड़े टुकड़ों में कट करके ऐड कर दिया है। आइए कोकोनट, मेलन सीड और खसखस का पाउडर है, इसको भी हमने ऐड कर दिया है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करके बहुत जल्दी, बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में बनने वाला रेसिपी है। ये हमारा हाफ़ कप दही है, इसको भी हमने ऐड कर दिया। पानी हम बिल्कुल ऐड नहीं कर रहे हैं। दही और टमाटर का इतना पानी है कि हमारा चिकन अच्छे से गल जाएगा। अब इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। आप लोग हमें सपोर्ट करिए। आप लोगों के लिए इसी तरीके से इजी इजी रेसिपी हम लेके आते रहेंगे। अब ढक्कन लगा के पाँच मिनट के लिए हम और पका लेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। ये जायफल है, थोड़ा सा ग्रेट करके हम ऐड कर देंगे। अब चिकन बनके तैयार हो चुका है। अब लंबे कटे हुए अदरक हम गार्निश कर देंगे और हरी धनिया हम ऐड कर देंगे। अब इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट के बाद आपको सर्व करके हम दिखाएंगे। आप लोग हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक पे भी फॉलो कर सकती हैं। देखिए कितनी अच्छी खुशबू इसमें से आ रही है, रंग भी कितना अच्छा है। जब देखने में इतना बेहतरीन है तो खाने में तो बहुत ही ज़्यादा लजीज है। अब एक बार ज़रूर बताइए, बनाइएगा और कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा आपका चिकन स्टू कैसा बना है। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ है। आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फ़ौरन से सब्सक्राइब करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए, हमें सपोर्ट करिए। आपने हमारे वीडियो को देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।